जय श्री राम। इसके कुछ समय पश्चात सुमंत्र की मूर्छा भंग हुई। वे क्रोध से लंबी लंबी सांस लेने लगे, दांत किटकिटाने लगे और सिर पीटने लगे। यह देखकर कि महाराज दशरथ के मन में कैकई का अब कुछ भी आदर नहीं रहा, तब सुमंत्र ने तीक्ष्ण वचन रूपी बाणों से कैकई के दोष प्रकट किए, जो कैकई को बहुत चुभते थे। सुमंत्र ने कहा, हे देवी, तूने अपने पति महाराज ही को, जो जगत के पालन पोषण करने वाले हैं, त्याग दिया। इसी से मैं तुझे न केवल पति की हत्या करने वाली, अपितु कुल का नाश करने वाली भी मानता हूँ। कैकई, तू ऐसे वर देने वाले स्वामी महाराज का अपमान मत कर। वैसे भी प्राचीन प्रथा के अनुसार ज्येष्ठ पुत्र के रहते तू अपने भरत को कैसे राज्य का राजा बना सकती है? अगर तेरी यही इच्छा है तो अच्छी बात है, तू और तेरा पुत्र भरत राज्य करे। हम लोग तो वहीं जाएंगे जहां श्री राम जाएंगे। जब तूने श्री राम को वनवास देने को कहा, तब तेरे इस कृत्य से क्रोधित होकर वशिष्ठ आदि महर्षियों ने तीव्र और भयंकर धिक्कार रूपी व्यंग बाणों से तुझे भेदा था, तब भी तू नष्ट न हुई। कौन ऐसा मूर्ख मनुष्य होगा जो मधुर फल देने वाले आम के वृक्ष को कुल्हाड़ी से काटकर कड़वे नीम के पेड़ को सींचेगा? जो लोग ऐसा कहते हैं कि नीम के वृक्ष से कभी शहद नहीं टपकता, तो इसे मैं भी मानता हूँ। यही कारण है कि जैसी तेरी माता थी वैसी ही तू भी है। तेरी माता का पाप कर्म मुझे मालूम है। किसी वरदान देने वाले योगी गंधर्व ने तेरे पिता को एक उत्तम वरदान दिया था कि तुम सब जीवों की बोली समझ लिया करोगे। इस वर के प्रभाव से वे सभी पक्षियों की भी बोली समझने लगे थे। तेरे पिता एक बार लेटते समय अत्यंत चमकदार सुनहरे रंग की किसी चींटी की बात सुन और उसका आशय समझकर बहुत हंसे। इस पर तेरी माता बहुत क्रोधित हुई और अपनी जान देने की धमकी देती हुई बोली, हे राजन, आपके हंसने का कारण जानना चाहती हूँ। इस पर राजा ने कहा, हे देवी, यदि मैं हंसने का कारण कहूँगा तो मैं तुरंत मर जाऊंगा, इसमें संदेह नहीं है। यह सुनकर तेरी माता अपने पति राजा कैकई से बोली, तुम चाहे जियो चाहे मरो, किंतु अपने हंसने का कारण मुझे बतलाओ, क्योंकि यदि तुम मर भी गए तो आगे फिर मेरा उपहास तो न करोगे। प्यारी रानी के इस प्रकार कहने पर राजा कैकई ने सारा हाल जाकर वर देने वाले योगी से कहा।
तब उस योगी ने राजा से कहा, हे राजन, तेरी रानी भले ही मर जाए या अपने बाप के घर चली जाए, पर तू ऐसा कभी मत करना। यह सुनकर राजा कैकई ने प्रसन्न मन से तेरी माता का परित्याग कर दिया और स्वयं कुबेर की तरह विहार करने लगे। हे पापिनी, इसी प्रकार तू भी दुर्जनों के मार्ग का अनुसरण कर महाराज को धोखा देकर उनसे बुरा काम करवाती है। देख, तू अपनी माता जैसी मत बन और महाराज का कहना मान। अपने पति के कथनानुसार चलकर तू हम लोगों की रक्षा कर। तू अपने पति से यह अधर्म कार्य अर्थात बड़े पुत्र के रहते छोटे को राज्य मत दिलवा। महाराज दशरथ तुझसे जो प्रतिज्ञा कर चुके हैं उसे वे नकारेंगे नहीं। अतः तू स्वयं महाराज से कह कि वे उदार कर्तव्य का पालन करने वाले श्री राम का अभिषेक करें। यदि श्री राम अपने पिता को छोड़कर वन गए तो संसार में तेरी बड़ी निंदा होगी। जब युवराज पद श्री राम को मिल जाएगा तब महाराज स्वयं पूर्वजों की प्रथानुसार वन को चले जाएंगे। इस प्रकार सुमंत्र ने सब लोगों के सामने हाथ जोड़कर कड़े वचनों से बार बार कैकई को आहत किया, किंतु वह ना तो आहत हुई और ना ही उसे कोई पश्चाताप हुआ। इसके पश्चात महाराज दशरथ अपनी प्रतिज्ञा से दुखी हो आंसू बहाते हुए सुमंत्र से बोले, हे सुमंत्र, तुम श्री राम के साथ भेजने के लिए बहुत सा धन, रत्न व चतुरंगणी सेना को शीघ्र तैयार करो, जो श्री राम के नौकर चाकर हैं और जिनके पराक्रम से वे प्रसन्न हैं, उन सबको बहुत सा धन देकर इनके साथ भेजो। उत्तम अस्त्र शस्त्र, मुख्य मुख्य नागरिक और वनवासी बहेलिया जो वन का मार्ग जानते हों, इनके साथ जाएं। यहाँ भरत ayodhya का पालन करेंगे और सब लोग सामान के साथ रामचंद्र के साथ प्रस्थान करें। महाराज के ऐसा कहने पर कैकई डर गई। उसका मुख सूख गया और बोल भी बंद हो गया। फिर वह व्याकुल होकर महाराज से बोली, हे महाराज, बिना धन व बिना मनुष्यों के राज्य को भरत न लेंगे। जब लज्जा को छोड़कर कैकई ने यह अति कठोर बात कही, तब तो महाराज दशरथ के नेत्र मारे क्रोध के लाल हो गए और वे कहने लगे, हे दुष्टा, क्यों मुझे मारे डालती है? जब तूने रामचंद्र के वन जाने के लिए वर मांगा था, तब यह भी क्यों नहीं मांगा कि रामचंद्र खाली हाथ वन जाएं? महाराज के इस क्रोधपूर्ण वचनों को सुनकर कैकई दुगनी क्रुद्ध होकर महाराज से बोली, तुम्हारे ही वंश में राजा सगर ने अपने ज्येष्ठ पुत्र असमंजस को निकाल दिया था, उसी प्रकार यह भी जाए। कैकई के ऐसा कहने पर महाराज ने उसे सबके सामने धिक्कारा, किंतु उसे तनिक भी लज्जा न आई। तब सिद्धार्थ नामक प्रधानमंत्री ने, जिसे महाराज बहुत चाहते थे, कैकई से कहा, हे देवी, असमंजस व श्री राम का क्या मेल है? असमंजस तो बड़ा ही दुष्ट बुद्धि का था। वह सड़क पर खेलते हुए बालकों को सरयू नदी में फेंक दिया करता था। उसके ऐसे दुष्कर्मों को देखकर नगरवासियों ने क्रुद्ध होकर महाराज सगर से कहा, हे महाराज, आप केवल असमंजस ही को पुरी में रखना चाहते हैं अथवा हम लोगों को भी? तब सगर ने प्रजाजनों से पूछा कि तुम्हारे इस भय का क्या कारण है? तब प्रजाजनों ने कहा कि राजकुमार असमंजस का दिमाग बिगड़ गया है। वह हमारे खेलते हुए बालकों को पकड़कर सरयू में डुबोकर बड़ा प्रसन्न होता है। तब महाराज ने प्रजा की बात सुनकर अपने दुष्ट पुत्र को त्याग दिया था और महाराज की आज्ञा से उसे तुरंत अपनी स्त्री और कपड़े आदि आवश्यक सामान के साथ और नगर में यह राजाज्ञा घोषित की गई कि यह सदा के लिए निकाला जाता है। तब वह पर्वतों पर और वनों में मारा मारा फिरने लगा। उसने जैसा पाप कर्म किया था, उसी अनुसार उसे फल मिला था। महाराज सगर ने अपने दुष्ट चरित्र वाले ज्येष्ठ पुत्र को देश निकाला दिया था। किंतु हे रानी, भला बताओ तो कि श्री राम ने कौन सा दुष्ट कार्य किया है जो तुम इन्हें देश निकाला दे रही हो? हे देवी, यदि तुम्हें कोई दोष श्री राम में दिखाई दिया है तो साफ साफ कहो, तब श्री राम को देश निकाला दिया जाएगा। है कैकई, सज्जन एवं सुमार्ग पर चलने वाले पुरुष को अकारण त्यागने से अधर्म होता है और ऐसा अधर्म इंद्र के समान तेज को भी नष्ट कर देता है। सिद्धार्थ के ऐसे वचन सुन महाराज दशरथ ने बड़े धीमे स्वर में शोक से विकल होकर कैकई से कहा, हे पापिन, मैं जान गया कि सिद्धार्थ का कहना भी तुझे अच्छा न लगा। अपनी और हमारी भलाई किसमें है यह भी तू नहीं जानती। अतः धन संपत्ति सहित इस राज्य और राज्य सुखों को छोड़कर हम तो श्री राम के साथ जाते हैं। तू अपने पुत्र भरत के साथ सदा के लिए सुखपूर्वक राज्य कर। प्रधानमंत्री सिद्धार्थ और महाराज दशरथ के वचनों को सुनकर श्री राम ने महाराज से नम्रतापूर्वक कहा, हे महाराज, जब मैं सब भोग की वस्तुओं को छोड़ चुका हूँ और वन में उत्पन्न पदार्थों से अपना निर्वाह करना स्वीकार कर चुका हूँ, तब मेरे साथ धन, सेना आदि इन सारे सामानों को भेजने की क्या आवश्यकता है? आप जो कुछ मुझे देना चाहते हैं उस सबको मैं भरत को देना चाहता हूँ। मेरे लिए तो केवल वलकल आदि मंगवा दीजिए। चौदह वर्षों तक मुझे वन में रहना है, अतः कंदमूल फल आदि खोदने व काटने के लिए एक खंता और एक कंडी मंगवा दीजिए, जिससे मैं अब वन को शीघ्र जाऊं। यह वचन सुनते ही कैकई स्वयं उठकर गई और चीर वलकल ले आई। तत्पश्चात सब लोगों के सामने लज्जा छोड़ श्री राम से बोली, लो इन्हें पहन लो। तब श्री राम ने वे वलकल वस्त्र कैकई से ले लिए और उनको धारण कर महीन बहुमूल्य वस्त्रों को उतार दिया। इसी प्रकार lakshman ने भी अपने रेशमी वस्त्रों को त्याग कर वलकल वस्त्र धारण किए। जानकी जी ने भी लज्जित हो और दुखी मन से कैकई के दिए वलकलों को ले लिया। फिर नेत्रों में आंसू भर कर श्री राम से बोली, वनवासी मुनि किस प्रकार यह वलकल वस्त्र पहना करते हैं? यह कहकर मुनि वस्त्र पहनने में अकुशल sita जी बार बार घबराने लगी। तब इस कार्य में अनिपुण sita जी उस वलकल वस्त्र का एक छोर गले में लपेटकर और दूसरा छोर हाथ में ले लज्जित हो वहां खड़ी रही। इतने में श्री राम ने तुरंत sita जी के समीप जाकर रेशमी साड़ी के ऊपर उस चीर को स्वयं बांध दिया। यह देख भवन की सब स्त्रियां रोने लगी और अत्यंत भयभीत होकर श्री राम से बोली, हे वत्स, तुम्हारे पिता ने जानकी जी को वन जाने की आज्ञा नहीं दी है। पिता की आज्ञा मानकर तुम तो वन जा ही रहे हो, परंतु जानकी जी को अपने साथ न ले जाओ, क्योंकि जानकी तो तपस्वियों की तरह वन में रहने योग्य नहीं है। sita जी को चीर हरण धारण किए देखकर गुरु वशिष्ठ जी ने कैकई से कहा, रे कुल कलंकनी, महाराज को धोखा देकर अपनी कामना की सीमा से बाहर तू काम करवा चुकी है। तुझमें तनिक भी लज्जा नहीं रही, अब तो मर्यादा के भीतर रह। फिर गुरु वशिष्ठ बोले, sita वन को न जाएंगी, वह श्री राम के लिए तैयार किए हुए राज सिंहासन पर बैठेंगी। जब तक श्री राम वन से लौट कर न आएंगे तब तक sita ही राज्य करेंगी, क्योंकि सब गृहस्थों की स्त्रियां अपने अपने पतियों की अर्धांगिनी होती हैं, अतः वह पति के समान ही पति के अधिकारों की अधिकारिणी होती हैं। sita श्री राम की अर्धांगिनी हैं, ये भी राज्य का पालन कर सकती हैं। यदि sita जी श्री राम के साथ वन को गईं तो केवल हम ही नहीं अपितु समस्त अयोध्यापुरी के लोग भी श्री राम के साथ वन को जाएंगे। भरत और shatrughan भी वलकल पहनकर तपस्वियों के वेश में अपने बड़े भाई के साथ वनगामी होंगे। तब इस राज्य की भूमि मनुष्य शून्य हो जाएगी, केवल वृक्ष ही वृक्ष रह जाएंगे। तब तू अकेली पेड़ों पर राज्य करना। हे कैकई, यह बात भी भली भांति समझ ले कि जहां श्री राम का राज्य नहीं, वह स्थान राज्य कहला ही नहीं सकता, और जहां श्री राम रहेंगे, चाहे वह वन ही क्यों ना हो, राज्य कहलाएगा। महाराज अब प्रसन्नता पूर्वक भरत को राज्य दे रहे हैं। भरत यदि महाराज के पुत्र होंगे तो वे इस राज्य को कभी न लेंगे और ना ही तेरे साथ पुत्र का सा व्यवहार करेंगे। तू भरत की भलाई सोचकर उन्हें राज्य दिलवा रही है, अपितु तू उनके लिए बुराई एकत्रित कर रही है, क्योंकि ऐसा कोई जन नहीं जो श्री राम के पीछे न जाए। अतः हे कैकई, चीर को हटाकर अच्छे अच्छे वस्त्र और आभूषण अपनी बहू को पहना, क्योंकि यह sita चीर पहनने योग्य नहीं है। इस प्रकार कहकर वशिष्ठ जी ने sita जी को चीर धारण करने से मना कर दिया। फिर वे कैकई से बोले, वैसे भी तूने तो अकेले श्री राम के वनवास के लिए वर मांगा था। अगर sita अच्छे वस्त्र आभूषण पहनकर श्री राम के साथ वन जाएं तो इसमें तेरी क्या हानि है? वशिष्ठ जी के इतना कहने पर भी sita जी ने उस चीर को न उतारा, क्योंकि वे अपने प्यारे पति की तरह वन में रहना चाहती थीं। तब महाराज दशरथ ने भी कैकई से कहा, हे कैकई, गुरु वशिष्ठ जी ने सही कहा है कि sita वन जाने योग्य नहीं है, अपितु वह तो सदा सुख भोगने योग्य है। मरने का समय निकट आने के कारण मेरी बुद्धि बिगड़ गई, इसलिए मैंने शपथ पूर्वक तुझे वर देने की प्रतिज्ञा करके जो मूर्खता का काम किया है वह मुझे वैसे ही जला रहा है। इसके बाद महाराज दशरथ अत्यंत दुख से विलाप करने लगे। तब वन जाने के लिए तैयार श्री राम अपने पिता से यह वचन बोले, हे देव, मेरी माता कौशल्या जो पतिव्रता है, उत्तम स्वभाव वाली है, वृद्धा है और जो कभी आपकी निंदा नहीं करती, ये मेरे बिना शोक सागर में डूब जाएंगे। अतः आप इनका ऐसा सम्मान व सत्कार करें कि पुत्र वियोग को सह सकें और आपके भरोसे जीती रहें। यह सुनकर महाराज दुख से पीड़ित होकर बोले, हम मानते हैं कि हमने निस्संदेह पूर्व जन्म में बहुत सी गायों के बछड़े उनसे अलग कर दिए हैं अथवा बहुत से प्राणियों का वध किया, इसी से यह दुख हमारे ऊपर आन पड़ा है। आह, अग्नि के समान तेजस्वी श्री राम को हम अपने आगे राजसी वस्त्र त्याग कर मुनि वस्त्र पहने देख रहे हैं। निश्चय ही अकेली कैकई के करतूत से इतने लोग कष्ट पा रहे हैं। ऐसा कहकर महाराज ने नेत्रों में आंसू भरकर एक बार राम कहा, किंतु इसके आगे वे कुछ बोल न सके और अचेत हो गए। क्षण भर बाद होश आने पर आंखों में आंसू भरकर सुमंत्र से बोले, तुम उत्तम घोड़े जोत कर रथ ले आओ और श्री राम को नगर से बाहर पहुंचाओ। महाराज की आज्ञा पाकर सुमंत्र सजा हुआ सुंदर रथ ले आए और श्री राम के सामने हाथ जोड़कर बोले, रथ तैयार है। इसके पश्चात महाराज ने अपने उस खजांची को बुलाया जो जानता था कि कौन सी वस्तु कहाँ रखी है और जो महाराज के प्रति पूर्णतः ईमानदार था। उसे आज्ञा दी कि अच्छे अच्छे वस्त्र आभूषण जो चौदह वर्ष के लिए sita जी के लिए पर्याप्त हों, शीघ्र जाकर ले आओ। उसने वह सब वस्तुएं sita जी के समक्ष लाकर रख दी जो महाराज ने लाने के लिए कही थी। sita जी ने वन जाते समय उन आभूषणों और वस्त्रों को धारण किया। इसके पश्चात कौशल्या जी ने sita को हृदय से लगाया और उनका माथा चूम कर यह कहा कि सब लोगों में जो कुलटा स्त्रियां होती हैं, उन्हें जब तक उनकी प्रिय वस्तुओं से सत्कारित करते हैं तो वे सदैव प्रसन्न रहती हैं, किंतु जब पति पर विपत्ति पड़ती है तो ऐसी स्त्रियां अपने पति पर दोषारोपण करने लगती हैं और कई बार तो उन्हें छोड़ देती हैं। संसार में अधिक स्त्रियां ऐसी भी होती हैं जो सदा झूठ बोला करती हैं और जिनको देखते ही देखने वाले के मन में विकार उत्पन्न होता है। उनके मन की बात बड़ी कठिनाई से जानी जाती है। वे सदा हृदय शून्य होती हैं। उनके मन में नाना प्रकार के पाप से परिपूर्ण संकल्प उठा करते हैं, जिन्हें पूरा करने के लिए वे क्षण भर में लंबे समय से चले आ रहे अपने प्रेम को तिनके की भांति तोड़ देती हैं। ना प्रसिद्ध कुल, ना उपकार, ना गुरु की विद्या, ना वैवाहिक बंधन ही इन कुल्टा स्त्रियों के मन को वश में कर सकता है, क्योंकि ये सब बड़ी चंचल स्वभाव की होती हैं और एक जगह स्थिर नहीं रहती। जो सती और पतिव्रता स्त्रियां होती हैं, वे कुल के अनुरूप आचरण करने वाली, सत्य में आस्था रखने वाली, गुरुओं के उपदेश में श्रद्धा रखने वाली और शांत चित्त होती हैं। ऐसी स्त्रियों के लिए उनका केवल पति ही सर्वश्रेष्ठ होता है। अतः तू मेरे पुत्र का, जो वन जाने के लिए तत्पर है, उसका अपमान मत करना, क्योंकि चाहे वह धनी है चाहे निर्धन, तेरे लिए तो वह देवता के समान पूज्य और मान्य है।
sita जी अपनी सास के धर्म और अर्थपूर्ण इन वचनों का अभिप्राय समझकर हाथ जोड़कर यह बोली, हे आर्य, आपने मुझे जैसी आज्ञा दी है मैं उसी अनुसार कार्य करूंगी। स्त्री को अपने पति की किस प्रकार सेवा करनी चाहिए वह मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं अपने माता-पिता के मुख से यह सब सुन चुकी हूँ। भोली भाली माता कौशल्या, जो श्री राम के वन गमन से दुखी होकर रो रही थीं, sita जी के यह मनोहर वचन सुनकर सहसा प्रसन्न हो गईं। सब माताओं में अधिक पूजनीय माता कौशल्या की परिक्रमा कर श्री राम ने हाथ जोड़कर कहा, हे माँ, मेरे वन जाने के बाद तुम दुखी होकर मेरे पिता की ओर मत देखना, क्योंकि यह चौदह वर्ष ऐसे कट जाएंगे जैसे सोने में एक रात कट जाती है। महाराज के जिस भवन में पहले मृदंग ढोल के शब्द हुआ करते थे, वही भवन आज रानियों के करुण रुदन और अत्यंत दुख से भर गया। तब दीन दुखी श्री राम ने sita जी और lakshman सहित महाराज पिता के चरणों को स्पर्श कर प्रणाम किया और प्रदक्षिणा की। श्री राम के पश्चात lakshman ने माता कौशल्या को प्रणाम कर फिर अपनी माता सुमित्रा को प्रणाम किया। तब रोती हुई सुमित्रा ने lakshman का माथा चूमकर उनसे कहा कि जिस प्रकार कौशल्या ने श्री राम को लोक की रक्षा हेतु उत्पन्न किया है, उसी प्रकार मैंने श्री राम में अनुराग रखने वाले और उनके साथ वन जाने के लिए तुम्हें जन्म दिया है। अतः श्री राम के वन जाने पर तुम वहां उनकी सेवा में असावधानी मत करना। हे पुत्र, चाहे तुम सुखी हो चाहे दुखी, तुम्हारा एकमात्र कार्य है कि बड़ों के कहे में चलना, और यही लोक में सज्जनों का धर्म है। विशेषकर इस वंश की तो पुरानी रीति यही है कि दान देना, यज्ञ करना, संग्राम में शरीर त्यागना आदि। हे पुत्र, माता पिता, घर द्वार और देश छूटने का सोच विचार मत करना, अपितु वहां अपना मन प्रसन्न करने के लिए श्री राम को महाराज दशरथ के समान, जानकी को मेरे समान और वन को ayodhya के समान समझना। इसके पश्चात सुमंत्र बोले, हे राजपुत्र, आप रथ पर सवार होइए, आप जहां कहेंगे वहीं मैं आपको तुरंत पहुंचा दूंगा। तब सुंदर मुख वाली janak नंदिनी प्रफुल्ल मन से ससुर के दिए हुए अनेक प्रकार के वस्त्र आभूषणों सहित सर्वप्रथम सूर्य के समान चमकीले रथ पर चढ़ी। उनके पश्चात श्री राम और lakshman अपने अस्त्रों के साथ रथ पर सवार हुए।
महाराज ने दोनों भाइयों के लिए बहुत से अस्त्र शस्त्र, कवच, उत्तम ढालें भी रथ में रखवा दी थी। तीनों के बैठते ही सुमंत्र ने रथ को सावधानी के साथ आगे बढ़ाया। श्री राम के बहुत दिनों के लिए दंडक वन को प्रस्थान करते ही न केवल नगरवासी अपितु राज्य सैन्य के हाथी घोड़े तक अपने आपे में न रहे। वे सब मतवालों की तरह हो गए थे और वे सभी श्री राम के रथ के पीछे पीछे वैसे ही दौड़ लगाने लगे जैसे धूप से सताया हुआ जीव पानी के लिए दौड़ लगाता है। कोई तो रथ की अगल बगल और कोई रथ के पीछे श्री राम को देखने के लिए ऊपर को मुख उठाए चले जाते थे। वे सब के सब उस समय रो रहे थे और चिल्ला चिल्ला कर सुमंत्र से कह रहे थे कि रथ को धीरे धीरे चलाओ जिससे हम श्री राम का मुख देख सकें, क्योंकि अब इनके मुख का दर्शन हमारे लिए दुर्लभ हो जाएगा। धन्य है जानकी जो अपने पति के पीछे उसी प्रकार शरीर की छाया की तरह जा रही हैं, जिस प्रकार सूर्य की किरणें मेरु पर्वत को नहीं छोड़ती। हे lakshman, तुम भी कृतार्थ हुए जो तुम अपने देवतुल्य भाई की वन में सेवा करोगे और यही तुम्हारे स्वर्ग जाने का मार्ग भी है। उधर राजभवन में दीन दुखी महाराज दशरथ शोक से व्याकुल रानियों सहित यह कहते हुए, मैं अपने प्यारे पुत्र को देखूंगा, भवन से पैदल ही निकल पड़े। महाराज सारे नगरवासियों को दुखी देख जड़ से कटे हुए पेड़ की तरह जमीन पर गिर पड़े। श्री राम के रथ के पीछे जो लोग जा रहे थे वे महाराज की यह महादुखदाई दशा देखकर हाहाकार करने लगे। इस प्रकार लोगों का रोना चिल्लाना सुन श्री राम ने पीछे मुड़कर देखा कि उनके पिता महाराज व माता कौशल्या पैदल ही उनके पीछे चली आ रही हैं, किंतु सत्य के पाश में बंधे होने के कारण श्री राम ने माता पिता की यह दशा देखकर भी उधर से दृष्टि फेर ली। सदा सवारी में चलने वाले, जिन्होंने कभी सुख को छोड़ दुख को जाना ही नहीं, आज उन्हें पैदल आते देखकर श्री राम सुमंत्र से शीघ्र रथ को हाँकने के लिए कहने लगे। वे अपने माता पिता की यह अवस्था न देख सके। उधर महाराज भी सुमंत्र से कहते थे, ठहरो ठहरो, और श्री राम कहते थे, शीघ्र चलो। उस समय सुमंत्र घबरा रहे थे कि किसकी आज्ञा का पालन करें, महाराज दशरथ की या श्री राम की। तब सुमंत्र ने श्री राम का कहना माना और जो लोग रथ के पीछे आ रहे थे उनसे जाने के लिए कहा और तब चलते हुए घोड़ों को तेज दौड़ाया। रथ के पीछे से जाने के बाद महाराज के कुटुंब के लोग श्री राम की मन से परिक्रमा कर शरीर से तो लौट आए, किंतु मन से न लौटे। तभी मंत्री वर्ग ने महाराज से कहा कि जिसका शीघ्र पुनः आगमन चाहते हैं उसको पहुंचाने के लिए दूर तक नहीं जाना चाहिए। ऐसे वचन सुन महाराज दशरथ, जो पसीने से सराबोर हो रहे थे और शोक से पीड़ित थे, रानियों सहित श्री राम की ओर देखते हुए वहीं खड़े हो गए, फिर रथ के पीछे नहीं गए। मुझे सुनने के लिए धन्यवाद। आपको यह कैसा लगा? अपने विचार अवश्य ही बताएं।